ओम नमः शिवाय। अब dasha balance क्या होता है इसको समझते हैं। देखिए, चंद्रमा जिस राशि में गोचर करता है उस राशि के गोचर के अनुसार जिस भी नक्षत्र में रहता है उस नक्षत्र के जो देवता होते हैं या उस नक्षत्र के जो नक्षत्र अधिपति होते हैं उनकी दशा प्रारंभ हो जाती है। सपोज कीजिए 27 नक्षत्र तो आप जानते हैं, अश्विनी, भरणी, कृतिका, रोहिणी, मृगशिरा करके ऐसे 27 नक्षत्र होते हैं। अश्विनी नक्षत्र के जो मालिक होते हैं वो केतु होते हैं। तो सपोज कीजिए चंद्रमा जब आप जन्म ले रहे थे उस समय केतु नक्ष मतलब अश्विनी नक्षत्र में भ्रमण कर रहे थे, आपका जन्म हुआ, तो अब आपकी जो दशा होगी वो कहाँ से स्टार्ट हो जाएगी, वो केतु से दशा प्रारंभ हो जाएगी। इसी प्रकार से अगर मान लीजिए कि आपका जो जन्म है वो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में हुआ, जो कि सूर्य का नक्षत्र माना जाता है। अब चंद्रमा गोचर कर रहे थे और आपका जो जन्म है वो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र में हुआ, चंद्र सूर्य के नक्षत्र में हुआ, तो आपका जो जन्म का जो दशा होगा प्रारंभ सूर्य से ही होगा। और दशा का सीक्वेंस फिक्स्ड होता है। अगर आपका केतु से स्टार्ट हुआ है तो केतु के बाद शुक्र की दशा चलेगी, फिर सूर्य की दशा चलेगी, फिर आपकी चंद्र की दशा चलेगी, फिर मंगल की दशा चलेगी, फिर राहु की, उसके बाद बृहस्पति की, फिर शनि की, फिर बुध की, और बुध के बाद फिर ये केतु। ऐसे सीक्वेंस ये चलता रहता है। तो ये सीक्वेंस आपका ऑर्डर सेम रहता है, लेकिन आपका जो पहला पॉइंट है वो वेरिएबल है। वही पहला पॉइंट, क्योंकि चंद्रमा एग्जैक्ट नहीं आप कह सकते हैं कि जीरो पॉइंट पर एंट्री किया था, चंद्रमा हो सकता है कि उस नक्षत्र को कुछ चरण पार कर लिया हो। तो अगर मान लीजिए चार चरण है, उसमें से आपका जो दशा था वो चार चरण में से एक चरण ऑलरेडी चंद्रमा ने कवर कर लिया था, तो पचहत्तर परसेंट ही आपका दशा बचेगा, पच्चीस परसेंट तो आपके जन्म से पहले ही दशा निकल चुकी होगी। इसी को dasha balance ज्योतिष में कहते हैं। तो उम्मीद है समझ में आ गया होगा। ओम नमः शिवाय।